तहे दिल से दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Trading Chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है anmol mittal, मैं हूं Trading Chanakya का फाउंडर। बात करेंगे दोस्तों ashneer grover साहब की, कैसे इन्होंने शेयर बाजार में सिर्फ आठ मिनट के अंदर करोड़ों रुपया कमा लिया। क्या इन्होंने करा ये दोस्तों इन्होंने शेयर करा है अपनी बुक के अंदर। देखिए ashneer grover साहब भारत पे के फाउंडर हैं, आप सभी जानते हैं, हम सभी जानते हैं। और ये शार्क टैंक इंडिया का जो पहला सीजन था उसमें आए थे शार्क बन के, और इतने फेमस हो गए, इतने फेमस हो गए। और फेमस होने का एक मेन रीज़न इनका ये है कि बोलने का तरीका या किसी बिजनेस को ऑब्जर्व करने का तरीका या किसी बिजनेस पे क्या खामी है उसको स्ट्रेट फॉरवर्ड बता देना कि भाई तेरे अंदर ये खामी है, या तो उसको ठीक कर ले या तेरे बस की बिजनेस नहीं है। तो ऐसे बहुत सारे एपिसोड है जिन्होंने जो फंडिंग मांगने आए थे उनको इतना ज़बरदस्त तरीके से इन्होंने उतारा है, धमकाया है, और इस वजह से ये काफ़ी फेमस हुए। तो इनका एक अपना वे है, अपना एक, एक यूनिक टच है, जिस वजह से काफ़ी फेमस हुए। वो एपिसोड दोस्तों मुझे आज भी याद है, एक एपिसोड था जिसके अंदर इन्होंने Doglapan वर्ड का यूज़ करा था, और वो Doglapan इतना फेमस हो गया, इतना फेमस हो गया। हाल फिलहाल में इन्होंने अपनी एक बुक लिखी है अपनी लाइफ के ऊपर, तो उन्होंने Doglapan वर्ड का यूज़ करा है बुक के अंदर, तो इतना फेमस हो गया। तो Doglapan the hard truth about life and startups, right. तो ये बड़ा फेमस हुआ। और इस बुक के अंदर इन्होंने जिक्र करा है ये zomato ipo के बारे में, जिसमें उन्होंने आठ मिनट के अंदर, ये लाइन पढ़ रहे हैं आप, सिर्फ आठ मिनट के अंदर 2.25 करोड़ रुपीस कमा लिए। क्या करा ये किस्सा दोस्तों आपके साथ शेयर करने वाले, इसके ऊपर चर्चा करने वाले हैं। और मैं अपना एक ऑब्जर्वेशन भी रखूंगा एंड में, तो वो ऑब्जर्वेशन जरूर देखेगा। सिर्फ इस चर्चा को लेकर के और सुन करके बहुत ज़्यादा एक्साइटेड उत्साहित नहीं होना है आपको। चलिए अब इन्होंने बुक लिख डाली, बुक के अंदर वो कुछ एक किस्सा सुना रहे हैं, और ये जो किस्सा है जरा देखिए कि इन्होंने अपनी जेब से पाँच करोड़ रुपए निकाले। जैसे zomato का ipo का पता लगा, भाई मार्केट के अंदर zomato का ipo आया है, और जैसे इशू स्टार्ट हुआ तो इन्होंने अपनी जेब से निकाले जी पाँच करोड़, ठीक है, पाँच करोड़ कह रहे जी इन्होंने अपने लगाए जो उन्होंने बुक के अंदर बताया है, और इन्होंने 95 करोड़ रुपीस लोन पे ले लिए। किससे लोन पे लिए? कोटक से। और ये जो लोन पे लिया गया पैसा है ये 10% रेट ऑफ इंटरेस्ट पे था एनुअलाइज, ठीक है ना, ये 10% का रेट ऑफ इंटरेस्ट था, लेकिन एक वीक के लिए इन्होंने ये पैसा लिया था, एक वीक के बाद वापस करना था। तो एक वीक का जो उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट आया वो था 20 लाख रुपए, यानी इनको 95 करोड़ रुपीस प्लस 20 लाख रुपए वापस करने थे बैंक को एक वीक के अंदर, राइट। तो ये इन्होंने काम करा और कुल मिलाकर 100 करोड़ रुपए zomato को ipo के अंदर अप्लाई कर दिए। अब 100 करोड़ रुपए ipo में लगाए तो सारे के सारे अलॉटमेंट तो होंगे नहीं भाई, कुछ परसेंटेज पे आके अलॉटमेंट होगी, तो 100 के 100 करोड़ के तो स्टॉक नहीं मिलने वाले। तो इनको जो मिले इनको जो स्टॉक्स मिले वो मिले अप्रॉक्स तीन करोड़ रुपए के। यहाँ देखिए, यहाँ लिखा हुआ है तीन करोड़ रुपीस उनको मिले। ये जो आर्टिकल मैं दिखा रहा हूं आपको, ये इकोनॉमिक्स टाइम्स का आर्टिकल है, इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन पे दे रहा हूं। तो ये किस्सा मैंने वहीं पढ़ा है। और ये इनको तेईस जुलाई 2021 में तीन करोड़ रुपए की अलॉटमेंट हो गई, तीन करोड़ के स्टॉक मिल गए, 97 करोड़ रुपीस उनके पास वापस आ गए। ठीक है, अब हमें वेट करना था किस चीज का, भाई खुलने का, भाई कितने रुपीस में खुलता है, क्योंकि जो इसका प्राइस था, अगर आप यहां ध्यान देंगे, जो आईपीओ का जो इशू प्राइस था वो तो सेवेंटी सिक्स रुपीस, ये देखिए सेवेंटी सिक्स रुपीस प्राइस था, तीन करोड़ रुपीस के इनको स्टॉक्स मिल गए। और जब वो खुला, जब लिस्टिंग हुई तो लिस्टिंग गेन क्या था, लिस्टिंग गेन पे अगर आप ध्यान देंगे तो एक सौ पंद्रह रुपीस पर ये जोमेटो का आईपीओ खुला। सेवेंटी, सेवेंटी सिक्स रुपीस का इशू प्राइस था, एक सौ पंद्रह रुपए पे खुला। और जैसे ही खुला वैसे ashneer grover साहब ने अपने वेल्थ मैनेजर को बोला, भाई जितने भी स्टॉक्स हैं हमारे सब निकाल दीजिए, हमें लिस्टिंग गेन कमाना है, राइट। ये काम हुआ पांच से आठ मिनट के अंदर, आठ मिनट के अंदर ये सारा काम हो गया। और यहां पर उन्होंने सारे स्टॉक्स सेल कर दिए अपने। लेकिन एक चीज हुई उसके अंदर कि इतनी जबरदस्त तेजी थी zomato ipo में कि सेल करते करते ही वो 136 रुपीस पर पहुंच गया था। और जो ऑल ओवर जो होल्डिंग्स निकली वो 136, एक सौ छत्तीस रुपए में वो सारे स्टॉक्स निकले। 76 रुपीस का इशू प्राइस था, लेकिन जो इंटरेस्ट उनको देना था उस इंटरेस्ट को लगा करके जो उनकी एवरेज प्राइस आई थी 82 से 85 रुपीस के आसपास आई थी, क्योंकि इंटरेस्ट भी तो देना था बैंक को, तो वो लगा करके उनकी जो एटी टू, एटी फाइव रुपीस के आसपास की कॉस्टिंग आई और 136 रुपीस आप मान लीजिए उन्होंने बेच के पैसा कमाया आठ मिनट के अंदर। ध्यान दीजिए 2.25 करोड़ रुपीस सिर्फ आठ मिनट के अंदर उन्होंने ये काम कर दिखाया। मैं एक बार अगर आपको जोमेटो का चार्ट दिखाऊं तो आपको पता लगेगा कि उस दिन हुआ क्या था। तो यहां ध्यान दीजिएगा, तो ये वो फर्स्ट डे है जब पहली बार ये लॉन्च हुआ, ठीक है, पहली बार मार्केट के अंदर ट्रेड, लाइव ट्रेड के लिए गया। यहां देखिए खुला कितने पे था, 115 के आसपास, ये देखिए, ये देखिए 115, ठीक है, 76 रुपीस का इसका इशू प्राइस था, 76 रुपीस, 115 पर खुला, ओपनिंग 115 पे हुई और 5 मिनट के अंदर ये स्टॉक पहुंच गया था 130 रुपए पे, 5 मिनट के अंदर, राइट। और अगले 5 मिनट में इसने एक हाई मारा था अप्रॉक्स 137 के आसपास, 137। तो हम बात कर रहे हैं 8 मिनट के अंदर, यानी लगभग ये 136 रुपए पे एग्जिट करा ashneer grover साहब ने और मुनाफा कमाया जोमेटो का आईपीओ में। इस तरीके से पैसा कमाकर उन्होंने अपनी बुक के अंदर जिक्र करा इसका। लेकिन अब हम बात कर लेते हैं आपकी। अब आपके अंदर अगर जोश आ गया ashneer grover साहब को देख करके कि भैया हम भी करेंगे, हम भी बैंक से अभी जाते हैं, लाखों रुपए का लोन लेते हैं, अगला आईपीओ देखते हैं कौन सा आ रहा है और हम भी लगा देते हैं पैसा, हम भी अमीर बन जाएंगे। सर ऐसा मत करिएगा, ये इतना आसान नहीं है, हवा में बातें नहीं होती। ashneer grover साहब की क्या एनालिसिस थी, क्या एनालिसिस नहीं थी, मुझे नहीं पता। क्या वो तुक्का था या कोई एनालिसिस थी या कोई इंफॉर्मेशन थी, हमें नहीं पता भैया, आपको भी नहीं पता, हमें भी नहीं पता कि वो क्या था। लेकिन ध्यान रखिए, अगर ये लिस्टिंग गेन नहीं मिलते या नीचे गिर जाता तो क्या होता? मार्केट अगर नीचे गिर जाता तो क्या होता? करोड़ों रुपए का नुकसान होता। ashneer grover साहब तो सहन कर लेंगे, क्या आपके बस की है कि लाखों रुपए का नुकसान हो जाए आप सहन कर सकते हैं, आपको कोई फर्क नहीं पड़ता तो, तो आप ये काम कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं करना। दूसरी बात, ये जो आईपीओ के अंदर पैसा लगा है ये बहुत रिस्की होता है, बहुत ज़्यादा रिस्की होता है। तो हर बार लिस्टिंग गेन आपको मिलेंगे नहीं मिलेंगे हमें नहीं पता। कभी भी अगर आप आईपीओ के अंदर पैसा लगा रहे हैं तो ये सोच के लगाइए कि लिस्टिंग गेन नहीं लेना है भी, आने वाले 10 साल में 20 साल में कंपनी का क्या विजन है, कंपनी कितनी बड़ी बन सकती है, कितना आगे जा सकती है, पुराना ट्रैक रिकॉर्ड क्या है, मैनेजमेंट क्या सोच रहा है, क्या ये जो इंडस्ट्री है क्या आने वाले 10-20 साल में इसकी डिमांड है या नहीं है। ये बहुत सारे फैक्टर है जिसको ध्यान में रखकर अगर आप पैसा लगाएंगे तो वो ज़्यादा सेफ है। और पैसा वही लगाइए जो आपका खुद का हो, और वो थोड़ा चले भी जाए तो आपको खास दुख या कोई फाइनेंशियल क्राइसिस आपकी फैमिली के लिए नहीं आने चाहिए। तो ये दोस्तों मेरा ऑब्जर्वेशन था। ashneer grover साहब को जो हमने किस्सा आपको बताया, ये किस्सा है जो उन्होंने बुक में शेयर करा है। आप बुक ज़रूर पढ़िएगा, ये वाली Doglapan the hard truth about life and start-ups. आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा स्टार्टअप्स के बारे में या अपनी इनकी लाइफ के बारे में काफ़ी कुछ आपको पता लगेगा। इस तरीके की बुक्स हमेशा पढ़नी चाहिए एक सक्सेसफुल व्यक्ति की, जिन्होंने कुछ अलग करा है, कुछ बड़ा करा है, काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि इन्होंने आईपीओ के अंदर पैसा लगाया, इस तरीके से कमाया 8 मिनट में, आप भी कूद पड़ो लगा लो। ये बहुत बहुत ज़बरदस्त रिस्की है, ये हर किसी के बस की बात नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, ये चर्चा आपको पसंद आई होगी, और मैं जल्दी मिलता हूँ दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में कमाल के कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।